तो दोस्तों एज you already know कि भाई जो नथिंग का नया नवेला Nothing Phone 2 है, वो अब से कुछ ही दिन बाद 11 तारीख को इंडियन मार्केट में लॉन्च होने जा रहा है। इसकी जो pre booking है वो तो ऑलरेडी शुरू हो चुकी थी, जो कि अब यहाँ पे स्टॉक आउट भी हो चुकी है। लेकिन दोस्तों ये स्मार्टफोन है Nothing Phone 2, इसकी हमें सभी की स्पेसिफिकेशंस ऑलरेडी यहाँ पे पता लग चुकी थी। सिर्फ एक स्पेसिफिकेशन ऐसी थी जिसे लेकर काफी ज्यादा यहाँ पे डाउट था लोगों के बीच में, वो थी इसकी कैमरा सेटअप और Camera Sensor को लेके, जो कि अब पूरी तरीके से यहाँ पे क्लियर हो चुकी है। जी हाँ, सबसे पहले जो ऑफिशियल फोटोज हैं Nothing Phone 2 की, उससे हमें यहाँ पे पता चल चुका है कि लास्ट टाइम की तरह नथिंग फ़ोन 1 की तरह ही यहाँ पे भी आपको सेम डुअल कैमरा सेटअप ही देखने को मिलने वाला है। इवन कैमरा सेटअप ही सेम नहीं है, जो सेंसर्स हैं बैक साइड में, रेयर साइड में कैमरा के, वो भी ऑलमोस्ट आपको बिल्कुल सिमिलर देखने को मिलने वाले हैं। जो प्राइमरी सेंसर होने वाला है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 50 मेगापिक्सल का सोनी का I am x eight ninety. अब जो I am x eight ninety आप लोगों को ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होगा, तो यहाँ पे जो 766 है सोनी का, जो कि आपको लास्ट टाइम नथिंग के फोन में देखने को मिला था, सिर्फ उसी का एक रीब्रांड, मतलब 766 और 890 में एक मेजर डिफरेंस यही है कि इनका सिर्फ नाम चेंज है, बाकी सेंसर का साइज और स्पेसिफिकेशन ऑलमोस्ट आपको सिमिलर देखने को मिलती है दोनों में ही। और जो दूसरा सेंसर होने वाला है यहाँ पे, वो भी सेम लास्ट टाइम की तरह ही 50 मेगापिक्सल का सैमसंग का जे एन वन वाला सेंसर देखने को मिलेगा, जो कि ऑफकोर्स एक अल्ट्रा वाइड सेंसर यहाँ पे होने वाला है। इसके अलावा जो फ्रंट कैमरा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा वो 32 मेगापिक्सल का होगा, सोनी का I am x six one five वाला सेंसर। तो मतलब कि हाँ, फ्रंट कैमरा में ज़रूर चेंज है, लास्ट टाइम में 16 मेगापिक्सल का था, आपकी बार 32 मेगापिक्सल का है, लेकिन जो रेयर सेंसर्स है वो ऑलमोस्ट सिर्फ आपको सिमिलर ही देखने को मिल रहे हैं। लेकिन दोस्तों सेंसर यहाँ पे ज़रूर सिमिलर है, लेकिन जो फोटो क्वालिटी है उसमें आपको ज़रूर से डिफरेंस देखने को मिलेगा। काफ़ी सारे जो कंपैरिजन फोटो शूट्स है वो भी इनके यहाँ पे आउट हो चुके हैं, जिस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हो कि भाई जो Nothing Phone 1 है, अगर प्लांट की फोटो को देखें तो इससे यहाँ पे थोड़ी सी कूलर टोन हमें देखने को मिल रही है, जबकि जो Nothing Phone 2 है नया नवेला, इसके सेंसर से हमें थोड़ी सी वार्मर टोन देखने को मिल रही है, थोड़े से पंची कलर्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। और एक और आप यहाँ पे फोटो देखोगे, अगर आप ये लेमन के ऊपर देखते हो, depth of, depth of field यहाँ पे देखते हो, ब्लर इफेक्ट देखते हो, Nothing Phone 1 था वहां पे आपको ब्लर इफेक्ट थोड़ा सा आर्टिफिशियल यहाँ पे लगता था, उतनी अच्छी डेप्थ ऑफ फील्ड नहीं आ रही थी। लेकिन वहीं पे जो अगर आप Nothing Phone 2 देखते हो तो यहाँ पे जो लेमन है ना, सही तरीके से इसके आसपास यहाँ पे आपको ब्लर देखने को मिलेगा और अननेचुरल यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं लग रहा है, ब्लर बिल्कुल यहाँ पे ऑप्टिमम लग रहा है यहाँ पे। तो इस तरीके से यहाँ पे देखने को मिलता है। इवन अगर आप लो लाइट फोटोग्राफ में भी देखते हो यहाँ पे कंपैरिजन, तो आप देख सकते हो इस फोटो के अंदर कि भाई जो नथिंग फोन जो 1 था वहां पे ना थोड़ी सी ग्रेनी हो जाती थी फोटो, और जो रियल कलर्स हैं वो नहीं आ पाते थे यहाँ पे। और खासतौर पे अगर आप इस लाइट की तरफ देखोगे तो आपको पता लगेगा कि भाई जो Nothing Phone 2 है वो काफी उसने वेल लिट कर दिया है इसको, मतलब कि काफी सही तरीके से ब्राइटन की है फोटो को, और लो लाइट परफॉर्मेंस भी यहाँ पे Nothing Phone 2 की यहाँ पे ज्यादा बेटर देखने को मिल रही है। तो मतलब कि कैमरा सेंसर्स भले यहाँ पे आपको सेम देखने को मिल रहे हैं Nothing Phone 1 Nothing Phone 2 में, लेकिन जो इमेज सिग्नल प्रोसेसिंग है स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन 1 की, वो यहाँ पे बेटर निकल के आ जाती है लास्ट टाइम के प्रोसेसर से, और इस वजह से यहाँ पे जो आपको फोटोग्राफ्स हैं वो सेम सेंसर्स होने के बावजूद भी यहाँ पे बेटर आपको देखने को मिल रही हैं। अब दोस्तों इसके अलावा जो बाकी स्पेसिफिकेशन है वो तो आपको ऑलरेडी यहाँ पे पता ही है कि भाई यहाँ पे आपको 6.7 इंचेस का एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है, जो कि 120 हर्ट्ज की हाई रिफ्रेश रेट के साथ में आएगा। और एक और चीज़ निकल कर आई है कि भाई 1 हर्ट्ज से लेकर और 120 हर्ट्ज तक यहाँ पे वेरी करेगी जो रिफ्रेश रेट है, तो ये बहुत अच्छी बात है। आमतौर पर फ्लैगशिप में देखने को मिलता है इतना वेरिएबल रिफ्रेश रेट हमें, या सैमसंग की एस सीरीज वगैरह में, तो वही यहाँ पे भी आपको देखने को मिल रही है। इसके अलावा यहाँ पे आपको फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन देखने को मिलेगा और एक कंपनी है विजन ऑक्स करके, उनकी डिस्प्ले यहाँ पे Nothing Phone 2 वालों ने अब की बार यूज की है। विजन ऑक्स एक चाइनीज कंपनी है जो एलसीडी ओलेड डिस्प्लेज वगैरह यहाँ पे बनाती है। इसके अलावा यहाँ पे आप एक और चीज़ देख सकते हो कि बहुत ही यूनिफॉर्म बेजल्स आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे, और बहुत ही कम बेजल्स हैं और सेंटर पंच होल वाला यहाँ पे आपको कैमरा देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको एक ऑप्टिकल जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो देखने को मिलने वाला है। अब इसके अलावा बाकी स्पेसिफिकेशंस ऑलरेडी बाहर निकल के आ चुकी थी, ऑफिशियली हो चुकी थी, जैसे कि यहाँ पे आपको चार हज़ार सात सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर आपको नथिंग ओ एस 2.0 है वो देखने को मिलेगा, जिसके जो Wallpapers हैं वो ऑलरेडी यहाँ पे आ चुके हैं। अगर आप भी अपने फ़ोन के ऊपर नथिंग ओ एस 2.0 या फिर Nothing Phone 2 के स्पेसिफिकली वॉलपेपर लगा के देखना चाहते हो तो ड्राइव का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप डाउनलोड करके देख सकते हो। इसके अलावा स्मार्टफोन का जो ओवरऑल पूरा डिजाइन है वो बैक साइड से आप देख ही सकते हो, बाहर निकल के यहाँ पे आ चुका है ऑफिशियली, जहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके कर्व्ड ग्लास आपको बैक साइड से देखने को मिलेगा एजिस से। तो कुछ इस तरह यहाँ पे डिजाइन रहने वाला है, मतलब कि ग्लिफ इंटरफेस है ना उसे यहाँ पे एनहेंस किया गया है। मिडल में आपको जो देख सकते हो ये जो वायरलेस कॉइल के आसपास है, यहाँ पे आपको लास्ट टाइम 12 एलईडीज देखने को मिल रही थी, अब की बार बढ़ा दी गई है, वो 32 कर दी गई है। तो मोर वर्सेटाइल मोर फ्लेक्सिबल हो गया है यहाँ पे जो यूज़ करने का तरीका है ग्लिफ इंटरफेस को या फिर एलईडी लाइट्स को। और यहाँ पे अब की बार बताया जा रहा है जो ऐप्स की जो प्रोग्रेस है डिलीवरी ऐप्स की, जैसे कि जोमेटो स्विगी वगैरह, उसे भी आप ट्रैक कर पाओगे प्रोग्रेस को इन एलईडीज के थ्रू। तो मतलब कि ज़्यादा यूजफुल हो जाएगी ये लाइटिंग, लास्ट टाइम थोड़े गिमिक सी लग रही थी, तो ये चीज़ हो जाती है। और फाइनली प्राइसिंग की बात कर लेते हैं। लेटेस्ट जो अभी हाल फिलहाल में लीक निकल कर आई है भाई, उससे यही पता चलता है कि Nothing Phone 2 की जो प्राइसिंग रहने वाली है जब ये इंडिया में लॉन्च होगा ग्यारह तारीख को, वो कुछ रहने वाली है बयालीस हज़ार से लेके पैंतालीस हज़ार के बीच में। अब ये चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे आपको अप टू बारह जीबी तक का रैम देखने को मिलेगा। बाकी आपके क्या ख्याल है कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। और दोस्तों इस वीडियो के लिए इतने हैं, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, और भाई चैनल पर नहीं हो पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा देना। और मैं मिलता हूँ हमेशा की तरफ से नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए बाय एंड टेक केयर।